नमस्कार, आप देख रहे हैं Janhit Times, मैं हूं आपके साथ समीक्षा तिवारी। आज की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, उन्नीस लोगों को ले जा रहा सौर्य एयरलाइंस का विमान Kathmandu में उड़ान भरते समय दुर्घटनाग्रस्त हो गया है, जिसमें कम से कम अठारह लोगों की मौत हो गई है। The Kathmandu post की रिपोर्ट्स के अनुसार टी आई ए के प्रवक्ता प्रेमनाथ ठाकुर ने कहा कि पोखरा जा रहे विमान में एयर क्रू सहित उन्नीस लोग सवार थे, जो सुबह करीब ग्यारह बजे दुर्घटनाग्रस्त हो गया। विमान के पायलट को अस्पताल ले जाया गया है। नेपाल का एयर इंडस्ट्री हाल के सालों में ही तेजी से बढ़ा है, जो दुर्गम क्षेत्रों के बीच सामान और लोगों के साथ साथ विदेशी ट्रेकर्स और पर्वतारोहियों को ले जाता है, लेकिन कम ट्रेनिंग और रखरखाव के कारण ये खराब सुरक्षा से ग्रस्त है। यूरोपीय संघ ने सुरक्षा चिंताओं को लेकर अपने हवाई क्षेत्र से सभी नेपाली वाहकों पर प्रतिबंध लगा दिया है। हाल में हर साल औसतन एक उड़ान दुर्घटना होती है। दो हज़ार दस के बाद से हिमालय डेस्टिनेशन में कम से कम बारह घातक विमान दुर्घटनाएं देखी गई हैं, जिनमें अब सौर्य का भी नाम शामिल हो गया है। जनवरी दो हज़ार तेईस में एक दुखद दुर्घटना हुई जब yeti airlines की एक उड़ान केंद्र शहर पोखरा के पास दुर्घटनाग्रस्त हो गई थी। इस घटना में यात्रियों और क्रू मेंबर्स के सहित सभी बहत्तर लोगों की जान चली गई थी। पोखरा के पास पहुंचते ही विमान एक खड़ी खाई में गिर गई और टुकड़े टुकड़े हो गए और फिर आग की लपटों में वो विमान घिर गया। उनतीस मई दो हज़ार बाईस को तारा एयर का एक विमान मस्तांग डिस्ट्रिक्ट में दुर्घटनाग्रस्त हो गया था, जिसमें उसमें सवार सभी बाईस लोगों की मौत हो गई। ऐसे ही कुछ हुआ था दो हज़ार अठारह में Kathmandu के त्रिभुवन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के पास यू एस बांग्ला एयरलाइंस की उड़ान के साथ एक दुखद दुर्घटना हुई थी। विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गया, जिसमें इक्यावन लोगों की मौत हो गई थी, जबकि बीस अन्य गंभीर रूप से घायल हो गए थे। नेपाल में पिछले दशक में एक दर्जन से अधिक विमान दुर्घटनाएं होने का सबसे आम कारण उचित रखरखाव और विमान ट्रेनिंग की कमी है। नेपाल की भौगोलिक स्थिति भी जटिल है, जिसके कारण पायलटों के लिए देश के छोटे और दूर दराज के हवाई अड्डों तक नेविगेट करना मुश्किल हो जाता है। नेपाल में मौसम भी काफी अनप्रेडिक्टेबल रहता है और पहाड़ी इलाका होने के कारण कई क्षेत्रों में यह तेजी से बदलता है और उड़ान के लिए खतरनाक स्थिति पैदा कर सकता है। ऐसे में आपकी इस खबर पे क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे Janhit Times के साथ।